Hello student, welcome back to Prabha classes. आज हम डिस्कस करेंगे जुरिस्प्रूडेंस में Analytical School, विश्लेषणात्मक विचारधारा, और उसमें हम डिस्कस करेंगे बेंथम को, क्योंकि एनालिटिकल स्कूल्स में भी हमारे डिफरेंट डिफरेंट जूरिस्ट्स हैं। Analytical School यानी कि विश्लेषणात्मक विचारधारा हिंदी में अगर कहें तो Analytical School जो है उसे positive school भी कहा जाता है और positivism law भी कहा जाता है। जो वर्ड पोजिटिविज्म है वो सबसे पहले जो फ्रेंच थिंकर अगस्ट काम्टे हैं उन्होंने यूज किया था। अब बात अगर करें कि positive school या फिर Analytical School या positivism law क्या कहता है, उसके जितने भी एक्सपोनेंट्स थे यानी कि जो विख्याता थे इस स्कूल के, वो ये कहते थे कि कि पास्ट में क्या था या फ्यूचर में क्या होगा उससे हमें मतलब नहीं है, जो वर्तमान में है यानी कि प्रेजेंट में है उसे ही लॉ की मान्यता मिलनी चाहिए। यानी कि एट that time जो भी आपका संप्रभु है, सॉवरेन अथॉरिटी है, वो एट प्रेजेंट जो लॉ या रूल और रेगुलेशन फॉलो कर रहा है, यानी कि एज अ रूल या एज अ लॉ वो लोगों से फॉलो करवा रहा है या बना रहा है, वही लॉ है। कोई मतलब नहीं बनता कि उस लॉ से पहले क्या लॉ था या उस लॉ के बाद क्या लॉ होगा, यानी कि वो फ्यूचर और जो पास्ट है उसे नकारते हैं, यानी कि उससे रिलेटेड जो भी रूल रेगुलेशंस थे उसे नकारते हैं। वो वर्तमान में कहते हैं कि जो वर्तमान में है वही है, यानी कि वो वर्तमान में जीते हैं अगर कहा जाए तो। वो ये भी कहते हैं लॉ एज it is, कानून जैसा है वैसा है, यानी कि कानून जैसा है एट प्रेजेंट, प्रेजेंट टाइम में जो जैसा कानून है वही लॉ है, ना कि लॉ कैसा होना चाहिए, लॉ कैसा था, ये इस पे बिलीव नहीं करते हैं, ये बिलीव करते हैं प्रेजेंट। वहीं Analytical School की अगर हम बात करें तो उसको English school, imperative school, theological school और ऑस्टेनियन स्कूल भी कहा जाता है। जॉन ऑस्टिन को फाउंडर माना जाता है एनालिटिकल स्कूल्स ऑफ जुरिस्प्रूडेंस का, इसलिए जो ऑस्ट्रेनियन स्कूल्स नाम पड़ा है वो ऑस्टिन के नाम पर ही पड़ा है।
नेक्स्ट अगर हम आगे बात करें, there are four jurist in this school, Jeremy Bentham, John Austin, Hans Kelsen और एच एल हार्ट। इसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बेंथम को। बेंथम के क्या थॉट्स थी, क्या उनका रोल था Analytical स्कूल्स में, लॉ को उन्होंने किस तरह से कैटेगराइज किया, क्या उनकी थ्योरीज थी, ये सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए, बेंथम जो था वो एक इंग्लिश फिलोसोफर यानी कि एक अंग्रेजी दार्शनिक था, एक जूरिस्ट यानी कि एक विधि शास्त्री भी था और एक सोशल रिफॉर्मर भी था। सबसे ज़्यादा कहें तो एक सोशल रिफॉर्मर के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क किया। उनका जन्म 15 फैब 1748 को लंदन में हुआ था। उनके फादर और जो उनके ग्रैंडफादर थे वो भी जो है लॉयर थे। उनके फादर ने उन्हें स्टडी करने के लिए क्वींस कॉलेज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में भेज दिया गया at the age of 12, जब उनकी एज 12 इयर्स यानी कि 12 साल की थी। At the age of 21 in 1769 he qualified as barrister. मात्र 21 वर्ष की आयु में वो एक बैरिस्टर बन चुके थे। He died in 1832 at the age of 84। जब उनकी एज 84 हो गई तो 1832 में उनकी डेथ हुई। उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि उनकी जो बॉडी थी और उनका हेड वो प्रिजर्व करके रखा जाए फॉर साइंटिफिक रिसर्च, रिसर्च के लिए, साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए। इसीलिए आज भी जो उनकी बॉडी है वो रिजर्व करके रखी गई है University College London Institute of Archaeology में। यहाँ ये है बेंथम की बॉडी। देखिए, ये पहले जो बेंथम का जो हेड था वो ओरिजिनल लगाया हुआ था, बट किसी रीज़न से उनका जो ओरिजिनल हेड है वो प्रिजर्व करके अलग जगह रख दिया गया है और उनकी जो वैक्स से बनाई हुई है उनका हेड वो वैक्स के थ्रू जो स्टैचूज वगैरह बनाए जाते हैं उस वैक्स की ही इनका हेड यहाँ पर लगाया हुआ है, बॉडी इनकी ओरिजिनल है। अगर हम बात करें उनके प्रिंसिपल्स की तो वो लेजी फेरी को फॉलो करते थे, जिसका मतलब है कि जो स्टेट है उसका जो इंटरफेरेंस है इकोनॉमिकल एक्टिविटीज ऑफ इंडिविजुअल, कि जो व्यक्तिगत गतिविधियां हैं, आर्थिक गतिविधियां हैं, उसका स्टेट का जो है मिनिमल इंटरफेरेंस होना चाहिए, यानी कि उसका हस्तक्षेप ज़्यादा नहीं होना चाहिए जो लोगों के जो व्यक्तिगत आर्थिक एक्टिविटीज हैं, गतिविधियाँ हैं। Bentham reject the theory of natural law. सबसे बड़ी बात वो इससे पहले आप वीडियो यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं, आप सर्च करके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जा करके। मैंने नेचुरल लॉ थ्योरी को डिस्कस किया है। वो कहते थे कि जो नेचुरल लॉ है वो उसको रिजेक्ट करते थे, डिनाई करते थे, वो मानते थे ये नेचुरल लॉ लॉ नहीं है। And correlated law with the sovereignty and utility. और वो किससे कोरिलेट करते थे लॉ को? सॉवरेनिटी, संप्रभुता से, यूटिलिटी, उपयोगितावाद से। यानी कि वो नेचुरल लॉ को नकारते थे और जो उनकी थ्योरीज हैं, अब यहाँ पे धीरे धीरे निकल के आ रही है कि उनकी जो थ्योरीज हैं वो सॉवरेनिटी यानी कि प्रभु सत्ता, संप्रभुता और यूटिलिटी, उपयोगितावाद को फॉलो करती थी। जो बेंथम थे उनकी जो थ्योरी थी, थ्योरी ऑफ यूटिलिटेरियनिज्म, उसमें क्या था कि जो बेंथम थे उन्होंने कहा कि जो लॉ होना चाहिए उसमें मैक्सिमम हैप्पीनेस होना चाहिए और मैक्सिमम लिबर्टी होना चाहिए। ये उन्होंने किसके थ्रू कहा? उन्होंने अपनी एक बुक पब्लिश की जिसका नेम था लिमिट्स ऑफ जूरिस्प्रूडेंस डिफाइंड। उसमें उन्होंने अपने जो ये उपयोगितावादी विचार थे उनके, उससे रिलेटेड बातें उसमें मेंशन की और कहा कि जब स्टेट है, जब भी कोई लॉ बना रहा होता है तो उसको फॉलो करना चाहिए, उसको ध्यान में रखना चाहिए कि जिन लोगों के लिए वो लॉ का क्रिएशन कर रहा है, लॉ बना रहा है, उसमें मैक्सिमम हैप्पीनेस होना चाहिए लोगों का और मैक्सिमम लिबर्टी होनी चाहिए। हैप्पीनेस यानी कि सुख होना चाहिए, स्वतंत्रता होनी चाहिए। He means to test every law and keep a check whether they are providing maximum happiness and liberty. वो ये कहते हैं कि जब भी कोई लॉ बनाया जा रहा है तो उसको टेस्ट करना चाहिए, और किस तरह से टेस्ट करना चाहिए कि जो वो लॉ बनाया गया है वो लोगों को खुशी दे रहा है या नहीं, यानी कि सुख कितना दे रहा है, खुशी कितनी दे रहा है, लिबर्टी कितना दे रहा है, उसके बाद ही किसी लॉ को इन्फोर्स कराना चाहिए। Leading to the principle of utility, greatest happiness of the greatest number of people. उनका मतलब था अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख।
यानी कि लॉ ऐसा होना चाहिए जिससे कि अधिकतम लोगों को सुख मिले। यहाँ पे अगर उनकी जो थ्योरी है, उपयोगितावादी जो उनका सिद्धांत है, उसमें वो क्वांटिटी की बात करते हैं। क्वांटिटी मैटर करती है, नॉट क्वालिटी उनके अकॉर्डिंग। यानी कि आप ये देखिए कि किसी लॉ को अगर कोई लॉ बनाया गया है तो उससे कितनी, किस क्वांटिटी में, यानी कि कितनी मात्रा में लोगों को उससे सुख मिल रहा है, लोग उससे खुश हैं, ना कि आप क्वालिटी देखिए कि उसकी क्वालिटी ऐसी है, ठीक है, या उसकी क्वालिटी वैसी है। आप क्वालिटी मत देखिए, आप नंबर ऑफ पीपल देखिए, greatest happiness of the greatest number of people. आगे जो बेंथम थे वो ये कहते थे कि the purpose of law is to bring pleasure, कि जो पर्पस है लॉ का वो प्लेजर होना चाहिए, यानी कि लोगों को प्लेजर मिले उस लॉ से, एंड अवॉइड पेन। और लॉ बनाते समय प्लेजर को ध्यान में रखते हुए जो पेन है, जो उस जिससे लोगों को दर्द होता है, दुख मिलता है, उसको अवॉइड करना चाहिए। And the legislation come to an end on the largest happiness of the largest number. और जो लेजिस्लेशन है उसे किस पर ध्यान देना चाहिए? ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस, यानी कि अधिकतम सुख किसका? अधिकतम लोगों का, यानी कि उस लॉ से अधिकतम लोग जो हैं उन्हें सुख की अनुभूति हो रही है, यानी कि उन्हें खुशी मिल रही है। According to the theory of utilitarian individualism, the right aim of the legislation is to carry out the principle of utility. अगर हम बात करें जो थ्योरी है यूटिलिटेरियन इंडिविजुअलिज्म की, व्यक्तिवादी उपयोगितावाद, उसमें ये कहा गया है कि जो राइट एम है लेजिस्लेशन का वो carry out the principle of utility, जो प्रिंसिपल है यूटिलिटी उपयोगितावाद के, उनको कैरी आउट करना है और लेजिस्लेशन को ऐसा लॉ डेवलप करना है on the basis of utility of individuals, जिससे कि जो व्यक्ति हैं उनकी उपयोगिता को आधार बनाया जा सके, यानी कि लेजिस्लेशन को जो आपका यूटिलिटी ऑफ इंडिविजुअलिज्म इंडिविजुअल्स है, व्यक्तिगत उपयोगिता है, उसके बिहाफ पे ही लेजिस्लेशन के थ्रू लॉ बनाना चाहिए। आगे क्या कहते हैं? Task of government was to promote the happiness of society by furthering the enjoyment of pleasure and affording security against pain. यहाँ पे वो कहते हैं कि जो गवर्नमेंट का उद्देश्य है या होना चाहिए, वो होना चाहिए उन्हें प्रमोट करना चाहिए हैप्पीनेस ऑफ सोसाइटी को, ना कि उनके दुख को प्रमोट करना चाहिए। ऐसा लॉ बनाना चाहिए जिससे कि मतलब जिस चीज का लोगों को दुख है उससे उन्हें हैप्पीनेस मिले।
और जो लॉ बना रहा है, यानी कि जो लॉ बनाया जा रहा है गवर्नमेंट के थ्रू, वो ऐसा होना चाहिए जो कि उनके पेन के अगेंस्ट उन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड कराए। ठीक है, इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो बेंथम कहते थे कि लॉ ऐसा होना चाहिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेटिस्फाइड हों। ठीक है, वो कहें कि हाँ ये अच्छा था, हमें इस चीज़ का मतलब प्रॉब्लम थी और अब हम सेटिस्फाइड हैं, मतलब उन्हें सुख मिल रहा है उस चीज़ से, ना कि ऐसा हो कि उनका और ज़्यादा उन्हें पेन मिल जाए। तो गवर्नमेंट को जब भी कोई लॉ क्रिएशन कर रही है, लेजिस्लेशन, तो उसको ध्यान रखना चाहिए कि अकॉर्डिंग टू बेंथम कि ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस होनी चाहिए और ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ पीपल। देखिए, बात आती है कि जो बेंथम थे उन्होंने यूटिलिटेरियन थ्योरी दी, उपयोगितावादी सिद्धांत दिया। उसमें उन्होंने कहा कि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख होना चाहिए। अब बात यहाँ पे क्वेश्चन ये रेज हो रहा है कि जो सुख और दुख है उसका मेजरमेंट किया कैसे किया जाए। क्यों? क्योंकि जो पेन और प्लेजर है वो कोई आ, ऐसी वस्तु तो नहीं है कि उन्हें किसी मापक इकाई के थ्रू नापा जा सकता है कि एक मीटर आप सुख दे दीजिए या फिर एक किलो सुख दे दीजिए या एक लीटर सुख दे दीजिए, इस तरह से उसका मेजरमेंट नहीं किया जा सकता। तो क्वेश्चन ये आ रहा था कि पेन और प्लेजर दोनों को हम कैलकुलेट कैसे करें। तो बेंथम ने यूटिलिटेरियन कैलकुलस बनाया, जिसे उपयोगितावादी गणना भी कहा जाता है। उसमें उन्होंने सेवन फैक्टर्स रखे कैलकुलेट करने के लिए पेन और प्लेजर को। फैक्टर्स जैसे कि किसी को कोई मेजर करने के लिए एक इकाई होती है, यूनिट होती है, तो ऐसे ही उन्होंने क्या किया, जैसे एक इकाई होती है मापने की, तो उन्होंने भी ये सात इकाइयां बनाई कि इस तरह से हम सुख और दुख को माप सकते हैं। जिसमें से पहला था इंटेंसिटी, तीव्रता, कि जो भी एक्ट है जिस उस एक्ट से अगर आपको सुख मिल रहा है तो उसकी तीव्रता कितनी है, इंटेंसिटी कितनी है। अगर इंटेंसिटी उससे ज्यादा है ज्यादा है तो वो ज्यादा सुख आपको देगा, इंटेंसिटी उसकी कम है तो आपको दुख देगा। ठीक है, उसके बाद ड्यूरेशन, अवधि कितनी है कि ज्यादा समय तक वो रहने वाला है जो आपका सुख है या शॉर्ट टाइमिंग है, तो उसके अकॉर्डिंग भी मेजरमेंट किया जा सकता है कि सुख उसमें कितना मिलेगा, दुख ज्यादा। नॉर्मल सी बात है, अवधि ज्यादा है तो सुख ज्यादा मिलेगा, ठीक है, और उससे मिलने वाले जो सुख है उसकी अवधि कम है तो नॉर्मल सी बात है उसमें दुख भी होगा। नेक्स्ट आपका सर्टेनिटी, निश्चितता, कि निश्चित रूप से जो हम आ, जो एक्ट है जिससे हमें सुख मिल रहा है वो क्या निश्चित है, उसमें निश्चितता है कि वो बना रहेगा। अगर बना रहेगा, निश्चितता उसमें है तो वो सुख है, अदरवाइज वो दुख, उसमें ज्यादा दुख होगा।
नेक्स्ट आपका प्रोपेंक्यूटी, नेक्स्ट यानी कि उचित, यानी कि जिस एक्ट से आपको सुख मिल रहा है वो कितना उचित है, कितना वो अनुचित है, यानी कि उचितता उसमें है या नहीं है। नॉर्मल सी बात है, उचित है तो उसमें सुख ज़्यादा मिलने की संभावना है। नॉर्मल सी बात है, उचित काम के लिए, उचित कार्य के लिए ज़्यादा टाइम तक हमें सुख मिल सकता है। अगर अदरवाइज अगर कोई अनुचित कार्य है तो उसके लिए शॉर्ट टाइमिंग होता है, जो सुख होता है ज़्यादा समय के लिए नहीं होता है। तो उचितता भी आपका मेजरमेंट बताया उन्होंने। नेक्स्ट आपका जो आता है फ्यूकेंडिटी यानी कि फलप्रदता, मीन्स जो फ्यूकेंडिटी यानी कि जब फर्टिलिटी भी उसको कहा जाता है तो उपजाऊ बनता है, यानी कि उसका मतलब ये फलप्रदता से मतलब ये है कि ऐसा कोई सुख है क्या कि जो आपको वर्तमान में भी है और आगे चलकर भी आपको वो सुख देता रहेगा, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है कि अगर कोई ऐसा कार्य है जिससे आज भी सुख मिल रहा है और आगे चल के भी सुख मिलेगा तो उसमें सुख की मात्रा ज्यादा होगी। नेक्स्ट प्यूरिटी, प्यूरिटी में आपका आता है कि कहीं कोई ऐसा कार्य तो नहीं है, उस कार्य से तो सुख नहीं मिल रहा है कि आज तो वो उसे सुख मिल रहा है लेकिन आगे जाके उसमें क्या होगा, उसमें दुख मिल सकता है। तो प्यूरिटी भी होनी चाहिए। तो नॉर्मल सी बात है कि आगे चलकर अगर किसी कार्य से दुख मिलेगा तो वो आपका उसमें दुख की मात्रा ज्यादा होगी और सुख का मात्रा कम होगी, तो ये भी मेजरमेंट बन सकता है। नेक्स्ट एक्सटेंट, यानी कि जो आपका जिस एक्ट से आपको सुख हो रहा, सुख मिल रहा है उसकी एक्सटेंडिटी कितनी है, यानी कि उसका क्षेत्र कितना है कि वो एक लोगों को, एक लोग को मतलब एक पर्सन किसी एक व्यक्ति को प्रभावित कर रहा है या फिर वो चार को कर रहा है, किसी पर्टिकुलर पूरी सोसाइटी को प्रभावित कर रहा है। तो नॉर्मल सी बात है एक्सटेंड ज़्यादा होगा, ज़्यादा लोगों को वो अगर सुख की अनुभूति करा रहा है, अगर वो सुख का कारण बन रहा है लोगों के, तो उसकी एक्सटेंशन ज़्यादा होगी और उसमें सुख की मात्रा ज़्यादा होगी और दुख उसमें कम होगा। यानी कि जितना ज़्यादा एक्सटेंड होगा किसी सुख का वो उतना ही ज़्यादा सुखकारी होगा, यानी कि सुख की मात्रा उसमें उतनी ही ज़्यादा होगी। अब ये तो हो गई बेंथम की ए जो उनके सेवन पॉइंट्स थे कि उन्होंने दुख को किस तरह से मेजरमेंट किया, क्या कहना चाह रहे थे वो। अब जो बेंथम है, जो उन्होंने बेंथम ने अपनी थ्योरी दी, उसकी कुछ क्रिटिसिज्म थी, कुछ लोगों ने उनकी आलोचना की, उनकी इस थ्योरी की। किस बिहाफ पे? His theory fails to balance individual interest with the interest of community. जो अदर जूरिस्ट थे उन्होंने कहा कि जो बेंथम है उन्होंने ये तो बता दिया कि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख होना चाहिए, बट उन्होंने इंडिविजुअल इंटरेस्ट में और कम्युनिटी इंटरेस्ट में वो उसको बैलेंस करने में फेल हो गए। यहाँ पर वो एक किसी व्यक्तिगत, किसी पर्टिकुलर किसी व्यक्ति के इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं या एक कम्युनिटी के इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, और अगर इन दोनों की वो बात कर रहे हैं तो इनमें क्या क्या बैलेंस क्या होना चाहिए, कितना इंडिविजुअल इंटरेस्ट होना चाहिए, यानी कि कितना किसी का व्यक्तिगत सुख होना चाहिए, किसका कितना आपका कम्युनिटी सोसाइटी है, एक ग्रुप है, ग्रुप ऑफ पीपल्स है, समूह का, उनका सुख होना चाहिए, तो उसको वो बैलेंस करने में फेल रहे। आगे नेक्स्ट क्या उनकी आलोचना हुई? Theory of utilism is that pleasure and pain alone can not be final test of an adequacy of law. किसी उत्तम लॉ का जो फाइनल टेस्ट होता है वो पेन और प्लेजर के बिहाफ पे जो यूटिलिटेरियनिज्म थ्योरी है बेंथम की, उस पे नहीं किया जा सकता। क्यों? अगर लोगों के सुख को ही ध्यान में रखता रहे और दुख को ध्यान में रखते रहे तो इस तरह से तो कोई सुख, कोई चीज, मतलब कोई ऐसा एक्ट है कि उस एक्ट से किसी एक पर्सन को हो सकता है प्लेजर मिल रहा हो या दूसरे व्यक्ति को पेन मिल रहा हो, तो इसके मेजरमेंट में ही लगे रहना। फिर लॉ अगर फाइनल टेस्ट अगर किया जाए तो वो एक उचित लॉ के लिए, उचित लॉ बनाने के लिए खाली पेन और प्लेजर के बिहाफ पे हम कोई लॉ नहीं बना सकते। इस चीज पे उनकी आलोचना हुई। Next, Bentham was against the judge made law, but in modern scenario it is necessary. जो जूरिस्ट थे उन्होंने कहा कि जो बेंथम है वो जज मेड लॉ की जो जजेस हैं उनके थ्रू जो लॉ बनाया जाता है, प्रेसिडेंट्स यानी कि पूर्व निर्णय जिन्हें कहा जाता है, उसको भी लॉ की तरह ही फॉलो किया जाता है, तो वो उसे लॉ मानने के लिए एग्री नहीं है। और जबकि आज की मॉडर्न सिनेरियो में अगर देखा जाए तो ये बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से भी जो बेंथम है उन्होंने जो जज मेड लॉ है उसको इग्नोर किया है और सारा जो फोकस था उनका सॉवरेनिटी पे है, यानी कि जो प्रेजेंट में आपका सॉवरन है, सॉवरन अथॉरिटी है, संप्रभु है, प्रेजेंट में वो जो लॉ बनाएगा वही आपका लॉ होगा। बस उसे क्या देखना चाहिए लॉ बनाते समय? प्लेजर एंड पेन, कितना लोगों को प्लेजर हो रहा है, कितना पेन हो रहा है, और ऐसा लॉ बनाना चाहिए जो कि लोगों को अधिक से अधिक प्लेजर देता हो। नेक्स्ट जो था, ethics of principle of the greatest happiness of greatest number need logical thinking और ऑथेंटिसिटी। उन्होंने कहा कि जो बेंथम की थ्योरी है, जो एथिक्स हैं उनकी, आचार हैं उनके, जो सिद्धांत हैं greatest happiness of greatest number, उन्हें थोड़ा सा लॉजिकल थिंकिंग की जरूरत है।
कि तार्किक विचार उस पर किए जाने चाहिए और प्रामाणिकता की उसे आवश्यकता है। बेंथम के आलोचकों ने ये कहा कि जो थ्योरी है, जो प्रिंसिपल है greatest happiness of the greatest number, वो ऐसे ही अप्लाई नहीं किया जाना चाहिए, उसे थोड़ा उस पर तार्किक ज्ञान लगाना चाहिए अपना और उसकी जो प्रामाणिकता है उस पर भी गौर करना चाहिए। खामखा ऐसे नहीं है कि greatest happiness of greatest number को आपने मान लिया, उसके बिहाफ पे आपने लॉ बनाना शुरू कर दिया। तो ये थी हमारी बेंथम की थ्योरी एनालिटिकल स्कूल्स में, theory of utilitarianism. I hope it will be helpful to all of you. Thanks for watching. Please like, share and subscribe.